भारत में जो अब तक कभी नहीं हुआ था वो अब हो रहा है, यानी G20 summit.
G20 की वो समिट जिसमें एक दो नहीं बल्कि कम से कम 18 सदस्य देश, यूरोपीय संघ के सभी देश, नौ विशेष आमंत्रित देश और 14 अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के हेड्स शामिल होने दिल्ली पहुँच रहे हैं।
यानी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन, चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों, ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक और जर्मन चांसलर ओलाफ जैसे ताकतवर नेता भारत आ रहे हैं।
आज़ादी के 75 सालों में एक साथ इतने विदेशी राष्ट्राध्यक्ष भारत कभी नहीं आए, लेकिन अब जब एक साथ ये सुपर पावर दिल्ली पहुँचने वाले हैं तो उससे पहले वो हैरान हैं। भारत के उन पाँच मेगा प्रोजेक्ट के बारे में सोचकर, उसे देखकर, उसकी जानकारी हासिल करके जो 21वीं सदी में भारत को एक नई ऊंचाई पर पहुँचाने वाले हैं।
The Draft के आज के एपिसोड में हम आपको बताएँगे भारत के ऐसे पाँच मेगा प्रोजेक्ट के बारे में जो दुनिया के लिए infrastructure, रेलवे, एनर्जी और डेवलपमेंट के क्षेत्र में चमत्कार हैं।
वीडियो शुरू करें उससे पहले आपसे अपील है कि हमारे चैनल The Draft को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे हमारा हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।
इस एपिसोड में हम भारत के जिन पाँच मेगा प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं उसमें पहले नंबर पर है चिनाब रेलवे bridge, दूसरे नंबर पर है डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर, तीसरे नंबर पर Delhi मुंबई Expressway, चौथे नंबर पर Mumbai Trans Harbour Link और पाँचवें नंबर पर दिल्ली मेरठ rrts.
भारत ने 2027 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था और 2047 तक विकसित देश बनने का टारगेट सेट किया है,
एक रिपोर्ट के मुताबिक 2027 तक भारत की अर्थव्यवस्था 5 ट्रिलियन डॉलर को पार कर जाएगी, जिससे जापान पीछे छूट जाएगा।
जबकि 2050 तक Indian economy अमेरिका को पीछे छोड़कर 44 ट्रिलियन डॉलर की हो जाएगी और भारत दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। और इसके लिए सबसे जरूरी होगा वो वर्ल्ड क्लास infrastructure जो अमेरिका और चीन जैसे देशों के पास है। भारत में नरेंद्र modi की सरकार ने 2014 से ही infrastructure पर काम करना शुरू कर दिया था, जिसका ट्रेलर अब दिखने लगा है।
जिस पहले प्रोजेक्ट के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है चिनाब नदी पर बना रेलवे bridge.
Chenab railway bridge दुनिया में हिंदुस्तान की modern इंजीनियरिंग का शानदार मॉडल है, जिसकी पहचान विश्व के सबसे ऊंचे रेलवे bridge के तौर पर बन गई है।
जम्मू कश्मीर के रियासी में बने इस रेलवे bridge की ऊंचाई तीन सौ उनसठ मीटर है, यानी एफिल टावर जिसकी ऊंचाई 324 मीटर है उससे भी 35 मीटर ऊंचा।
ये गुजरात के स्टैचू ऑफ यूनिटी, जिसकी ऊंचाई एक सौ बयासी मीटर है, उससे करीब दो गुना ऊंचा है। न्यूयॉर्क के स्टैचू ऑफ लिबर्टी, जिसकी ऊंचाई तिरानवे मीटर है, उससे करीब चार गुना ऊंचा।
और दिल्ली का कुतुब मीनार जिसकी ऊंचाई 73 मीटर है उससे लगभग 5 गुना ऊंचा।
करीब एक हजार चार सौ छियासी करोड़ की लागत से बने इस bridge को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ये 120 साल तक टिका रहेगा।
इस पर दो सौ छियासठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं का भी कोई असर नहीं होगा। ये 8 रिक्टर स्केल के भूकंप में भी जस का तस टिका रहेगा।
इस पर 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से train चल सकेगी और तो और माइनस टेन डिग्री से लेकर माइनस फोर्टी डिग्री के तापमान का भी इस पर कोई असर नहीं होगा।
इस Chenab bridge को बनाने में 28,660 मीट्रिक टन स्टील का इस्तेमाल किया गया है। इस bridge के आर्च का वजन ही 10,619 मीट्रिक टन है।
इस पुल में करीब दो लाख नट बोल्ट लगे हैं और सत्रह पिलर हैं। करीब 19 साल में बनकर तैयार हुआ यह bridge दुनिया के सामने एक अजूबे की तरह है। इसी साल दिसंबर में इस पर train चलने की उम्मीद है। G20 के बड़े बड़े देश इस पुल को देखकर हैरान हैं,
भारत का दूसरा मेगा प्रोजेक्ट रेलवे का डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है। भारत में अभी पैसेंजर train और मालगाड़ी के लिए एक ही ट्रैक है, जिसके कारण मालगाड़ी और पैसेंजर train दोनों लेट होती हैं। अगर किसी पैसेंजर train को पास कराना हो तो मालगाड़ी को घंटों रोककर रखा जाता है। इससे माल पहुँचने में देरी होती है,
जिसके कारण धीरे धीरे रेलवे से माल ढुलाई का काम कम होता गया। आज़ादी के बाद 1950-51 में कुल माल ढुलाई का रेलवे का हिस्सा तिरासी प्रतिशत था, लेकिन 2011-12 तक यह घटकर 35 प्रतिशत हो गया।
train से माल ढोने का खर्च एक रुपए छत्तीस पैसा प्रति टन है, जबकि सड़क से माल ढुलाई ढाई रुपए प्रति टन है।
अभी भारत में 70 फीसदी सामान ढुलाई सड़क के रास्ते और मात्र 30 फीसदी रेलवे से होती है, जिसके कारण भारतीय सामान का कॉस्ट बढ़ जाता है और हम अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर पिछड़ जाते हैं।
भारत में लॉजिस्टिक का खर्च 16 फीसदी के करीब है। चीन में लॉजिस्टिक का खर्च 10 फीसदी और अमेरिका में ये खर्च मात्र 8 फीसदी है। इस समस्या से निजात के लिए डीएफसी यानी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का निर्माण किया जा रहा है, जिस पर सिर्फ माल ढोने वाली मालगाड़ी ही चलेगी और वो भी 100 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत रफ्तार से।
इसके लिए खास तौर पे दो प्रमुख फ्रेट कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं, eastern freight corridor, western freight corridor. Eastern freight corridor की लंबाई एक हज़ार आठ सौ उनतालीस किलोमीटर है, जबकि वेस्टर्न फ्रेट कॉरिडोर 1504 किलोमीटर का है।
वेस्टर्न और ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पर 90 फीसदी काम इस साल दिसंबर तक कर लिया जाएगा। इसके बाद छह और बिजनेस कॉरिडोर बनाए जाएंगे, जिससे रेलवे के जरिए माल ढुलाई में और तेजी लाई जा सके।
वैसे तो इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 2006 में हुई थी, हालांकि कई डेडलाइन पार कर जाने के बाद अब ये प्रोजेक्ट पूरा होने की ओर है। इसके निर्माण में होने वाला अनुमानित खर्च 21,140 करोड़ रुपए से बढ़कर एक लाख चौबीस हजार करोड़ रुपए हो चुका है। ये अमाउंट कई छोटे देशों की जीडीपी से बहुत ज्यादा है। साथ ही बुलेट train से यह थोड़ा ही पीछे है। बुलेट train प्रोजेक्ट पर करीब 1.67 लाख करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है।
भारत के तीसरे मेगा प्रोजेक्ट की बात करें तो वो है Delhi Mumbai expressway. Delhi Mumbai expressway की सबसे बड़ी खासियत इसकी लंबाई और स्पीड है। लंबाई के मामले में इस Express की टक्कर में भारत में तो कोई सड़क नहीं ही है, चीन समेत पूरे एशिया में भी इतना लंबा Express नहीं बना है।
इस Expressway की लंबाई 1380 किलोमीटर और मैक्सिमम स्पीड लिमिट 120 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसका फायदा यह है कि दिल्ली से मुंबई जाने में 1380 किलोमीटर तक आप बिना किसी रेड लाइट, बिना किसी रुकावट के सीधे चले जा सकते हैं। और अगर आपकी एवरेज स्पीड 120 किलोमीटर प्रति घंटा है तो आप 12 घंटे में दिल्ली से मुंबई पहुंच जाएंगे।
Delhi Mumbai Expressway का शिलान्यास 8 मार्च 2019 को हुआ था। इसके निर्माण में एक लाख करोड़ रुपए खर्च हो रहे हैं। ये फरवरी 2024 तक पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा।
Delhi Mumbai Expressway कई फेजेस में बनाया जा रहा है। इसका पहला फ़ेज़ इसी साल सोहना से दौसा के बीच पूरा हो चुका है।
ये करीब 210 किलोमीटर का है। इसके बनने के बाद अब दिल्ली से जयपुर के बीच की दूरी करीब दो घंटे रह गई है।
Delhi Mumbai Expressway के मध्य प्रदेश का 244 किलोमीटर का स्ट्रेच भी अब बनकर तैयार हो चुका है।
भारत का चौथा सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है Mumbai Trans Harbour Link. समंदर पर बनने वाला ये पुल मुंबई को 21वीं सदी का शहर बना देगा। एक से दो किलोमीटर नहीं, मुंबई में समंदर के ऊपर 22 किलोमीटर लंबा पुल बनाने का काम तेज़ी से चल रहा है।
मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ने वाला ये देश का सबसे लंबा सीलिंग bridge यानी समुद्र पर bridge है। इस पुल को Mumbai Trans Harbour Link का नाम दिया गया है। इसका 16.5 किलोमीटर हिस्सा समुद्र में और 5.5 किलोमीटर हिस्सा ज़मीन पर होगा।
इस पुल को 2200 पिलर्स पर खड़ा किया जाएगा और इसकी लागत है 18,000 करोड़ रुपए। ये शिवाजी मेमोरियल प्रोजेक्ट का हिस्सा है।
Mumbai Trans Harbour Link के बनने के बाद इस पुल से एक दिन में सत्तर हज़ार गाड़ियाँ गुजरेंगी। डेढ़ घंटे के रास्ते को सिर्फ़ और सिर्फ़ 20 मिनट में तय किया जा सकेगा और तो और पुणे और बेंगलुरु की दूरी भी कम हो जाएगी।
भारत का पांचवां सबसे बड़ा प्रोजेक्ट दिल्ली मेरठ rrts.
दिल्ली से मेरठ के बीच एक world class semi high speed train चलने वाली है। ये ना तो मेट्रो लाइन है और ना ही भारत की ट्रेडिशनल रेल लाइन, बल्कि ये रैपिड रेल लाइन नेटवर्क है। दिल्ली से मेरठ के बीच बयासी किलोमीटर लंबा rrts कॉरिडोर सबअर्बन रेलवे का नया उदाहरण है। इस कॉरिडोर में 180 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से train चलेगी, जो दुनिया के कई देशों के लिए हैरान करने वाला है कि शहर के बीचों बीच इतनी स्पीड में रेल कैसे चल सकती है। रैपिड रेल को तीन चरणों में बनाया जा रहा है। पहला चरण गाजियाबाद के दुहाई से साहिबाबाद के बीच 17 किलोमीटर का है।
दूसरा चरण दुहाई से मेरठ तक होगा जो मार्च 2024 में शुरू हो जाएगा।
तीसरा चरण साहिबाबाद से दिल्ली के बीच का होगा, जो 2025 तक पूरा हो जाएगा। इसके बाद दिल्ली के सराय काले खां से रैपिड रेल मेरठ के बीच चलने लगेगी।
एक बार जब ये पूरा रूट तैयार हो जाएगा तो इस रूट पर दिन भर में 30 ट्रेनें चला करेंगी और 10 से 15 मिनट के अंतराल में train स्टेशन पर आया करेंगी।
फरवरी 2019 में नरेंद्र modi कैबिनेट ने rrts को अप्रूव किया। इसके बाद तीस करोड़ रुपए का बजट दिया गया। इसके बाद 8 मार्च 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने दिल्ली मेरठ रैपिड रेल का शिलान्यास कर दिया। काम ने रफ्तार पकड़ी ही थी कि 2020 में कोरोना वायरस की एंट्री हुई, जिस काम को तेज रफ्तार पकड़नी थी उसका काम रुक गया। हालाँकि अब इसकी रफ्तार तेज हो चुकी है और ये जल्दी पूरा कर लिया जाएगा।
भारत के पाँच मेगा प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो G20 देशों के नेताओं को हैरान कर देंगे। अगले साल तक ये सारे प्रोजेक्ट पूरे हो जाएँगे। इसके बाद भारत भी Infrastructure के मामले में अमेरिका और चीन को टक्कर देने की स्थिति में आ जाएगा।
The Draft का ये एपिसोड आपको कैसा लगा? अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो परिवार और दोस्तों से शेयर कीजिए, खुद भी सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को भी चैनल।